नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप लोगों का स्वागत है। विटामिन K2 युक्त मुख्य आहार और फायदे आज मैं आप लोगों को बताऊंगा। दोस्तों, जब भी अधिक फैट जैसे कि घी खाने की बात आती है तो ह्रदय के बारे में सोचकर हम उसे नहीं खा पाते, लेकिन आपको यह जानकर अच्छा लगेगा कि इन सभी फूड्स के अन्दर विटामिन K2 होता है जो कि ह्रदय के लिए अच्छा और ज़रूरी होता है। जैसा कि हमने अपने पुराने वाले विडियो में आपको विटामिन K1 के बारे में तो बताया ही है कि रक्त का थक्का बनाने के लिए विटामिन K1 की वह बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है, तो लेकिन विटामिन K2 जो है विटामिन K1 से अलग है। विटामिन K2 भी पोषक तत्वों में गिना जाता है। नवजात शिशु के लिए विटामिन K2 बहुत अधिक जरूरी है। दिमाग के हेल्दी विकास और दांतों की सुरक्षा के लिए विटामिन K2 की आवश्यकता होती है। विटामिन K1 को cyclonic Q and the vitamin K2 को menaquinone कहा जाता है। विटामिन K2 की कमी की वजह से धमनियों में कैल्शियम इकट्ठा होने लगता है जो कि नुकसान पहुंचाता है। दांतों पर प्लाक जमने लग जाता है, टिश्यूज हार्ड होने लग जाते हैं जिसकी वजह से गठिया बाई जैसे रोग भी हो सकते हैं। विटामिन K2 के फायदे कौन कौन से हैं? कैल्शियम को सही जगह रेगुलेट करता है, ह्रदय की धमनियों को अच्छा रखता है, हड्डियों की देखभाल करता है, शरीर के विकास के लिए और हार्मोन को बैलेंस करने के लिए जरूरी है। किडनी की पथरी से बचने के लिए विटामिन K2 जरूरी है। विटामिन K2 युक्त मुख्य आहार जो है वो इस प्रकार हैं, जैसे चीज में आप लोगों को मिल जाएगा, हार्ड चीज या सॉफ्ट चीज आप लोग इस्तेमाल में ले सकते हैं। बीफ लीवर में आप लोगों को मिल जाएगा, डार्क मीट पोल्ट्री के अंदर आप लोगों को मिल सकता है, अंडे के अंदर होता है, दही के अंदर होता है, दूध के अंदर होता है, दूध फैट वाला होना चाहिए, और नेटोज के अंदर यानी कि नट्स के अंदर आप लोगों को ये मिल सकता है। विटामिन K2 की कमी से होने वाले रोग जो है वो इस प्रकार हैं। किडनी में स्टोन बनने की शिकायत बन सकती है, हाई ब्लड प्रेशर होने की शिकायत जो है विटामिन K2 की कमी से हो सकती है, ह्रदय की धमनियों में रुकावट आ सकती है विटामिन K2 की कमी से, दांतों में कैविटी बनने लग सकती है, दांतों के खराब होने की समस्या यानी डिके होने की समस्या हो सकती है, दस्तों की समस्या यानी कि आप लोगों को लूज मोशन हो सकते हैं, पायरिया हो सकता है, ये भी हो सकते हैं, बॉल मूवमेंट खराब होने की समस्या हो सकती है, ब्लड शुगर को नियंत्रित नहीं करता है जिसके कारण डायबिटीज का खतरा बना रहता है, धमनियों में रक्त जमने की शिकायत हो सकती है। तो विटामिन K2 की कमी से ये वाली शिकायत हो सकती है दोस्तों, तो बचकर रहिए और विटामिन K2 की पूरी पूर्ति कीजिए अपने शरीर में। आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।